हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? Pets with Fatima चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है कि हम अपनी बजरी तोतों के साइज़ को बड़ा किस तरह से कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं कुछ टिप्स जिनको आप फॉलो करेंगे तो आपके बजरी तोतों का साइज़ बहुत जल्दी बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। इसके अलावा कुछ नेचुरल आपको फार्मूले भी बताऊंगा जिनको आप अप्लाई करें तो देखिएगा आपके budgies Parrot के साइज़ में बहुत जल्दी इम्प्रूवमेंट स्टार्ट हो जाएगी। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, वीडियो को पूरा देखें। और जो भाई हमारे चैनल Pets with Fatima से पहली बार जुड़े हैं तो भाई प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आगे हमें और अच्छी से अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस बनाने में हमें मोटिवेशन मिलेगी। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को करते हैं हम लोग स्टार्ट। देखिए दोस्तों, बजरी तोतों का जो साइज़ होता है, आपने देखा होगा कुछ भाइयों के यहाँ बहुत अच्छा साइज़ होता है और कुछ भाई ऐसे होते हैं जिनके बजरी तोतों का साइज़ बहुत कम होता है। तो आपने देखा होगा दूसरे लोगों के यहाँ पर कि भाई उन लोगों के बर्ड्स का साइज़ तो बहुत ज़्यादा है, हमारे बर्ड्स का साइज़ कम क्यों है। तो आप भी अपने बर्ड्स का साइज़ इंक्रीज़ कर सकते हैं, ये कोई ऐसा मुश्किल काम नहीं है। बस थोड़ा सा आपको टेक केयर करनी होगी और जो मैं टिप्स बता रहा हूँ उनको फॉलो करना होगा। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहला आपको ये बात ख्याल रखना है कि देखिए आप वो खाली कंगनी खिलाते हैं जो भाई, तो भाई खाली कंगनी खिलाने से काम नहीं चलेगा। देखिए आप चाहते हैं अगर आपके बर्ड्स का साइज़ भी अच्छा हो तो दोस्तों आपको एक प्रॉपर सीड मिक्स देना होगा जिसमें बैलेंस डाइट देनी होगी, जैसा कि आपको कंगनी रखनी होगी, उसमें बाजरा रखना होगा, सूरजमुखी के बीज रखने होंगे आपको। और दोस्तों इस तरह से अगर आप सीड मिक्स रखेंगे अपने बर्ड्स के केज में 24 आवर्स, तो देखिएगा इससे आपको बेनिफिट्स मिलेंगे। इसके अलावा आपको करना क्या है, देखिए बॉयल राइस आपको वीक में दो बार ज़रूर देना अपने बर्ड्स को। देखिए जब बर्ड्स के अंदर कैल्शियम और विटामिन्स की कमी होती है तो बर्ड्स का साइज़ इंक्रीज़ नहीं होता है। अब आप अगर बॉयल राइस खिलाएंगे अपने बर्ड्स को वीक में दो बार तो देखिएगा कि उनके अंदर कैल्शियम की जो कमी होगी वो दूर होनी स्टार्ट हो जाएगी। और बॉयल राइस जो होता है दोस्तों, इसमें जो है फैट भी होता है, जिसकी वजह से आप देखेंगे कि आपके बर्ड्स का size day by day increase होना स्टार्ट हो जाएगा। तो वीक में दो बार बॉयल राइस ज़रूर देना है आपको। इसके अलावा दोस्तों आपको क्या करना है, देखिए भुट्टा आपने देखा होगा, कॉर्न मिल जाता है इजीली मार्केट में। तो कॉर्न जो होता है दोस्तों बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है budgies Parrot का साइज़ इंक्रीज़ करने में।
तो अगर आप भुट्टा खिलाएंगे वीक में दो बार अपने बर्ड्स को, देखिएगा कि आपके जो मटकियों में चिक्स हैं उनका भी साइज़ बहुत अच्छा निकलेगा और आपके जो नॉर्मल बर्ड्स हैं, एडल्ट बर्ड्स हैं, उनका भी size day by day increase होना स्टार्ट हो जाएगा। तो आपको खिलाना किस तरह से, वीक में केवल दो बार खिलाना है और कम क्वांटिटी में खिलाना है। देखिए आप ज़्यादा ना खिलाएं, जल्दबाजी ना करें कि ज़्यादा खिलाएंगे तो बड़ी जल्दी हमारे बर्ड्स का साइज़ इंक्रीज़ हो जाएगा, ऐसा नहीं करना है। ज़्यादा खिलाएंगे तो उससे मोशन लग जाते हैं बर्ड्स को, तो कम क्वांटिटी में आपको वीक में दो बार अपने बर्ड्स को भुट्टा भी खिलाना है। इसके अलावा दोस्तों देखिए आपको इस बात का हमेशा ख्याल रखना है कि केज का साइज़ बड़ा होगा तभी आपके बर्ड्स का साइज़ भी जल्दी इंक्रीज़ होगा। देखिए छोटा केज होता है तो बर्ड्स उसमें फ्लाई नहीं कर पाता अच्छे से, जिसकी वजह से उनकी जो दोस्तों मसल्स होती हैं उसकी एक्सरसाइज नहीं हो पाती है और वो अच्छे से डेवलप नहीं हो पाती हैं। तो आपको ख्याल इस बात का रखना है कि केज बड़ा करें, कोई बड़ी सी कॉलोनी बनाएं या बड़ा केज रखें और उसके अंदर जब आप अपने बर्ड्स को रिलीज़ करेंगे, देखेंगे जब वो अच्छे से फ्लाई करेंगे दोस्तों तो उनको एक्सरसाइज होगी उनकी मसल्स की और उनका साइज़ देखेगा आप बहुत जल्दी ग्रो होना स्टार्ट हो जाएगा। तो बड़ा केज बनाएं या एक बड़ी कॉलोनी बनाएं, उसमें आप बर्ड्स रिलीज़ करेंगे तो बिल्कुल आपके बर्ड्स का साइज़ भी बहुत अच्छा आपको नज़र आएगा। इसके अलावा दोस्तों आप इस बात का ख्याल रखें, देखिए बर्ड्स के अंदर कैल्शियम और विटामिन्स अगर पूरे होंगे तो उनका साइज़ अच्छा होगा। तो आप अपने बर्ड्स को हमेशा कैल्शियम का कोई सिरप जो होता है उसका कोर्स कराएं। इसके अलावा आप विटामिन्स का जो सिरप होता है जैसे कि विमरल होता है उसका कोर्स कराएं। कैल्शियम की जो चीज़ें होती हैं उसको केज के अंदर रखें, जैसे कैल्शियम ब्लॉक, समुद्री झाग, लाहौरी नमक, ये सब चीज़ें रखेंगे तो बर्ड्स के अंदर कैल्शियम की कभी कमी नहीं होगी। और जब बर्ड्स के अंदर कैल्शियम पूरी तरह से उनकी बॉडी में पहुंचने लगेगा तो देखेंगे आप कि आपके बर्ड्स का साइज़ भी बहुत अच्छा आपको नज़र आएगा। तो कुछ भाइयों ने देखा है कि कुछ भाइयों के यहाँ पर आपने देखा होगा कि भाई उनके बर्ड्स का साइज़ बड़ा है और हमारे बर्ड्स का साइज़ छोटा है। तो उसके रीज़न यही होते हैं कि या तो हम डाइट अच्छे से बैलेंस डाइट नहीं दे रहे हैं, कैल्शियम विटामिन्स की कमी है हमारे बर्ड्स में, या हमारा केज छोटा है। अगर ये सब चीज़ें हम कर रहे हैं इसके बावजूद भी साइज़ छोटा है तो दोस्तों उसका रीज़न ये होता है कि देखिए जब बर्ड्स की एज के हिसाब से उसका साइज़ होता है, अगर आप अपने बर्ड्स का कंपैरिजन किसी बड़ी एज के बर्ड से करेंगे तो भाई आपके बर्ड्स का साइज़ तो छोटा रहने ही वाला है, क्योंकि भाई उम्र के साथ साथ इनका साइज़ इंक्रीज़ होता है। अब आप कंपैरिजन अगर ऐसे बर्ड से करेंगे जो चार पाँच साल की एज का है और आपके बर्ड्स अभी पाँच छः महीने या एक साल के ही हैं, तो देखिए उससे आप दोनों का कंपैरिजन साइज़ का नहीं कर सकते, क्योंकि उसकी उम्र ज़्यादा है तो उसका साइज़ इसीलिए इंक्रीज़ हो चुका है और आपका जो बर्ड है उसका साइज़, उसकी उम्र इतनी नहीं है, इस वजह से उसका साइज़ कम है। तो थोड़ा उम्र का भी इंतज़ार करा करें कि अगर आपका बर्ड दो तीन साल का होगा तभी उसका साइज़ जो है अच्छा होगा। अगर आपके बर्ड्स काफ़ी एज के हैं, इसके बावजूद भी उनका साइज़ अच्छा नहीं है, तब आपको कुछ एफर्ट्स लगाने होंगे दोस्तों। उनकी डाइट में आपको प्रॉपर सीड मिक्स देना होगा, खाली कंगनी से काम नहीं चलने वाला है। तो प्रॉपर सीड मिक्स दें, बाजरा मिलाएं उसमें, सूरजमुखी के बीज मिलाएं दोस्तों। इसके अलावा बॉयल राइस दें वीक में दो बार, उससे भी बर्ड्स का साइज़ इंक्रीज़ होता है। वीक में दो बार भुट्टा खिलाएँ, वो भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है साइज़ इंक्रीज़ करने के लिए। और बड़े केज में अपने बर्ड्स को रिलीज़ करें। जब आपके बर्ड्स बड़े केज में अच्छे से फ्लाई करेंगे, उनकी एक्सरसाइज होगी, उनकी मसल्स डेवलप होंगी, तो उनका साइज़ देखिएगा खुद ब खुद ग्रो होना स्टार्ट हो जाएगा। तो थोड़ा सा टाइम तो लगता है, कुछ एफर्ट्स लगाने होते हैं हमें दोस्तों। डे बाय डे इंक्रीज़ होता चला जाएगा साइज़, लेकिन ये ना हो कि आप ये सोचें कि भाई ने बता दिया है तो आप जल्दी जल्दी रोज़ डेली बॉयल राइस खिलाएं और भुट्टा खिलाना स्टार्ट कर दें तो जल्दी जल्दी हमारा बर्ड्स का साइज़ भी बहुत बड़ा हो जाएगा। तो भाई देखिए, ऐसा जल्दबाजी में ऐसा कुछ नहीं होता, हर चीज़ के लिए टाइम लगता है। तो आप अगर जिस तरह से मैंने बताया है वीक में दो बार खिलाना है, कम क्वांटिटी में इन चीज़ों को देना है, जैसे कि ये सॉफ्ट फूड हैं, जैसे कि भुट्टा है और जो है बॉयल राइस हैं, तो कम क्वांटिटी में वीक में दो बार दें, तरीके से खिलाएं, तो देखिएगा बिल्कुल आपके बर्ड्स का साइज़ भी बहुत अच्छा हो जाएगा। तो थोड़े से एफर्ट करें दोस्तों, परेशान ना हों, आपके बर्ड्स का साइज़ भी इंक्रीज़ होगा और आपके बर्ड्स भी बहुत अच्छे साइज़ के हो जाएंगे। तो ठीक है दोस्तों, अब इजाज़त दीजिए, मुलाकात होगी एक नई वीडियो और एक नए व्लॉग के साथ। और आपको हमारी वीडियो अगर अच्छी लगती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी वीडियोस को शेयर किया करें। तो इजाज़त दीजिए दोस्तों, अब मुलाकात होगी नए व्लॉग के साथ। Good bye.